निंदा और नींद पर जो विजय प्राप्त कर लेता है उसे सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है। साथियों, निंदा करने से घबराए नहीं, निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए। समझ रहे हो ना? तो कोई आपकी बुराई करा है टेंशन नहीं लेने का। चलिए आगे बढ़ते हैं। परीक्षा के लिए बूस्टर डोज आपका सेकंड है आज ये। आ, अगर आपको भी बीटीसी यानी d.el.ed का सेकंड सेमेस्टर परीक्षा देना है तो ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही अच्छे साबित होने वाले हैं और सेम टू सेम ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आ भी सकते हैं, ठीक है। बोर्ड मास रूल के बारे में आपने पहले से पढ़ा है, बचपन में आपको पता है। तो भैया हो, बोर्ड मास का जो पूरा मतलब क्या होता है, ब्रेकट, वो मतलब ऑफ यानी का, ठीक है, डी मतलब डिवीजन, या मल्टीपल, ए एडिशन और यस सब्सट्रैक्शन। तो ये सीरियल होता है, ऐसे ही बढ़ते हैं आगे। अब ब्रेकट में भी सीरियल होता है। इसमें भैया चार तरह के कोष्ठक होते हैं। इसको बड़का कोष्ठक बोलते हैं, इसको मझलका कोष्ठक बोलते हैं, इसको छोटका कोष्ठक बोलते हैं, ठीक है। और एक ये भी होता है, इसको रेखा कोष्ठक बोलते हैं। तो अगर कहीं ऐसे लगा तो ये क्या छोटा कोष्ठक है, ऐसे लगा तो ये क्या भैया मझला कोष्ठक है, ये बड़का कोष्ठक है बबुआ, और ये रेखा कोष्ठक है। समझ में आया ना? ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए क्योंकि बोर्ड मास का रूल पे आधारित ये क्वेश्चन है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग, आओ चलो। सबसे पहले छोटका कोष्ठक हल करते हैं। छोटका कोष्ठक तक इनको वैसे ही लिखते चले जाएंगे, उतारते जो जैसे रहेगा। अब देखो छोटका कोष्ठक यहीं से शुरू होता आगे ना, यहीं से। इसमें देखो भाग का चिन्ह है, जोड़, जोड़ का भी है। तो यहाँ के अकॉर्डिंग पहले क्या होता है, पहले भाग होता है, फिर जोड़ होता है, तब घटाना होता है। तो पहले भाग करेंगे। जब इसमें इसका भाग करोगे बाबू आठ में दो का तो चार आएगा, आएगा ना। और जब चार में इसको छः को जोड़ेंगे तो दस हो जाएगा, और इसलिए कोष्ठक खत्म हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा दस। समझ में आया? ये कोष्ठक ऐसे भी बना सकते हो, थोड़ा काम अच्छा बना है। दूसरे में बढ़ो, अब मझलका कोष्ठक खत्म करेंगे, इनके अंदर जो हिसाब है ये हो जाएगा जुड़ के पंद्रह हो जाएगा। कितना हो गया पंद्रह। किसी को कोई डाउट नहीं। फाइनल में जुड़ के सत्रह हो गया, बस हो गया। ऐसे ही हल होता है, बहुत आसान है। जल्दी इसको लिख लीजिए। हाँ, इसका पीडीएफ आप पाना चाहते हैं तो PVR Study को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लें, क्योंकि जो भी सोल्यूशन यहाँ हम करवाते हैं उसको सब पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे भेज देंगे। ठीक है भैया, आगे बढ़ सकते हैं फिर हम। हम्म, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। ये सब क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, अति इंपॉर्टेंट हैं। ऐसे कैसे कहूँ मैं और आगे कैसे कहूँ बिन तेरे जिंदगी ये क्या होगी। देखो सुनो, three plus two divide by three, फिर प्लस और फिर three plus five divide by two.
और भी कुछ है क्या? नहीं, सब बंद, सब बंद। देखो कितना बढ़िया बन गया ना। इसमें भी वैसे करना है मेरे भैया बाबू, आ जाओ जल्दी फटाफट दौड़ के। और सबसे पहले हम छोटे कोष्टक को हल करेंगे, जहाँ भी छोटा कोष्टक होगा तो ये तीन प्लस ये दो डिवाइड बाई तीन, फिर प्लस यहाँ तक आ गए हम। इसका इसमें भाग करेंगे। देखो यार ये थोड़ा अड़चन वाला लग रहा है मुझे, मामला लटकने वाला लग रहा है यार ये तो। इसका जब देखो ये पाँच है ना, ये शायद पंद्रह दिया है पाँच है, अगर ऐसा कुछ होता है तो मामला कहीं थोड़ा बहुत लोचा हो सकता है। कोई बात नहीं, इसको हम झेलेंगे जो भी होगा। तो इसको हम एक काम करेंगे, पता है क्या करेंगे, अगर ऐसे रहेगा इसको हम पाँच बटा दो लिख सकते हैं, बोलो लिख सकते हैं ना, यानी इसको हम तीन धन पाँच बटा दो लिख सकते हैं। अरे ये का है को भाई, सिंपल है, ये प्लस को प्लस रहने देंगे, फाइव को भाग करना है दो से तो हम पाँच बटा दो लिख देंगे। इनको अगर हल करेंगे तो दो तिहाई छः और पाँच ग्यारह बटा दो। अगर ऐसा आ गया परीक्षा में तो, लेकिन परीक्षा मुझे लगता है ये पंद्रह करके दे, मतलब ऐसा संख्या देगा कि कट जाए पूरा पूरा, इसमें तो कटने लायक नहीं दे रहा है। हम्म तो जैसे भी दे रहा है फिलहाल हम इसको अभी हल कर देंगे, बाकी जैसे भी आएगा परीक्षा में वो देखा जाएगा, वैसे ऐसे फंसाने वाला नहीं आता है। तो ये हो जाएगा भैया तीन और धन ये पाँच बटा दो, ठीक है, कोष्ठक ये बंद। चलो अभी सिचुएशन के अकॉर्डिंग आगे बढ़ते हैं। तीन प्लस, अब देखो यहाँ पे भाग है, सबसे पहले इसमें भाग वाला चीज़ करते हैं, इसमें भी मामला फंसने वाला लग रहा है तो कोई बात नहीं, दो बटा तीन हो जाएगा ये। अब ये प्लस तीन प्लस पाँच बटा दो, ये लो। और कोष्ठक भी इतना गंदा नहीं बनाते हैं जितना गंदा लिख दियो। लो चलो ठीक है भैया, अब इनको हल कर लीजिए सबको। हो सकता है इसमें कहीं अगर जोड़ने घटाने में थोड़ा बहुत मिस्टेक होगी तो मुझे बता देना, बाकी हमारी भरपूर कोशिश है कि ऐसी कहीं मिस्टेक ना हो। ठीक है, आगे बढ़ें। चलिए तीन प्लस, अब देखो इनका एलसीएम लेंगे सभी, हर हर का एलसीएम, तीन का एलसीएम, वन का और दो का, तो तीन एक और दो का एलसीएम लोगे तो छः आएगा। क्या आएगा? छः आएगा। तो छः ऐसे लिख दोगे बड़ी लाइन खींच के। अब छः में जब तीन का भाग करोगे तो दो आएगा, दो का दो में गुणा करोगे चार आएगा, फिर प्लस छः में एक का भाग करोगे तो छः आएगा और फिर छः का तीन में गुणा करोगे अठारह आएगा, फिर प्लस छः में दो का भाग करोगे तीन आएगा, तीन का पाँच में गुणा करोगे पंद्रह आएगा।
अभी मेरी बात समझ पा रहे हो? कोई दिक्कत नहीं किसी को? अब ये ऊपर ऊपर का जुड़ जाएगा, जो भी आएगा जैसे भी आएगा। वन टू ऑल इधर साइड में बढ़ सकते हैं। आ, <clears throat> देखो भैया पंद्रह पंद्रह तीस तीन तैंतीस चार सैंतीस आएगा मुझे लग रहा है। कितना आएगा सैंतीस ना? पाँच आठ तेरह तेरह चार सत्रह। तो इसको इधर ऐसे ही लिख लेंगे जो जैसे भी है। थ्री प्लस देखो ये आएगा सैंतीस बटा छः, ठीक है। देखो मामला ऐसे उलझा हुआ है ये, अगर ऐसे क्वेश्चन आएगा तो ऐसे ही हल होगा, क्योंकि ये बहुत अजीब टाइप का क्वेश्चन लग रहा था। अब क्या होगा इसमें, किसी को कोई उम्मीद लग रही कुछ हो सकता है? चलो ट्राई कर लेते हैं। आ, भैया हो क्या होगा हो, बाईस दस बत्तीस, ठीक है। इनका एलसीएम लोगे छः आएगा। अब भाई सिंपल सा तिरछा गुणा करोगे तब भी वही आएगा। एक का छः में गुणा करोगे छः, छः का तीन में अठारह, छः का छः में एक आएगा सैंतीस, आठ सात पंद्रह का पाँच, हासिल एक तीन एक चार एक पाँच। अब इनको भाग कर लो, छः से भाग करोगे तो छः अठे अड़तालीस, घटाने पर कितना जाएगा अड़तालीस दो पचास यानी सात। ये हो गया आंसर, ठीक है। कोई डाउट किसी को तो बता दो, कोई तकलीफ नहीं ना? आगे बढ़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, कोई समस्या है तो बता देना बस। हाँ इस वीडियो में वैसे फ़िलहाल इतना ही, बहुत ही छोटा वीडियो है ये। इसका और भी बड़ा वीडियो पाने के लिए सभी फ्री क्लास के लिए हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लेना भैया, जिससे कि आपको सारी क्लास मिल सके, ठीक है। कोई डाउट्स किसी को है तो कमेंट करके मुझे बता देना। अब ऐसे ही बहुत ही मस्त वीडियोज आपको मिलेंगे जिसमें आप कम समय में बहुत कुछ सीख पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद साथियों, मिलते हैं फिर एक नई क्लास एक नए जोश जुनून के साथ, बस नेक्स्ट डे।